आप सभी मित्रों का Biological Classes Hindi में एक बार फिर से स्वागत है। आशा करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे हमेशा की तरह और आप लोगों की पढ़ाई लिखाई बढ़िया तरीके से बेहतरीन ढंग से चल रही होगी। आज न्यूक्लिक एसिड के इस पहले वीडियो में हम पढ़ेंगे न्यूक्लिक एसिड है क्या, इसकी खोज कब हुई, न्यूक्लिक एसिड कितने प्रकार के होते हैं, न्यूक्लिक एसिड की संरचना क्या है, न्यूक्लियोटाइड क्या है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड क्या है, आदि आदि के बारे में। उसके बाद अगले दो वीडियो में हम rna व dna की संरचना व प्रकार के बारे में अध्ययन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं न्यूक्लिक एसिड है क्या, इसका न्यूक्लिक एसिड नाम कैसे पड़ा। शुरू करते हैं, देखते हैं न्यूक्लिक एसिड। न्यूक्लिक एसिड का सीधे से नाम है केंद्रकीय अम्ल। तो केंद्रकीय अम्ल इसे क्यों कहा गया? प्रारंभ में जब वैज्ञानिकों को केंद्रक के बारे में, उनमें पाए जाने वाले पदार्थों के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं थी, तब प्रोटीन को ही केंद्रकीय पदार्थ के रूप में जाना जाता था, जिसमें सल्फर की मात्रा अधिक होती थी। लेकिन जब बाद में अठारह सौ उनहत्तर में फ्रेडरिक मिशर ने, आप लोग साथ-साथ में नोट करते रहिएगा, ये बहुत महत्वपूर्ण वीडियो होने वाली है। तो अठारह सौ उनहत्तर में फ्रेडरिक मिशर ने पस में, पस आप लोग समझ रहे होंगे, पस मवाद, उसके श्वेत रक्त कणिका में एक ऐसे पदार्थ का, केंद्रक में एक ऐसे पदार्थ का पता लगाया जिसकी प्रकृति अम्लीय थी और उसमें फास्फोरस की मात्रा थी। प्रारंभ में वैज्ञानिकों का मानना था कि केंद्रक में सल्फर की मात्रा अधिक होती है, जो कि प्रोटीन निर्माण में भाग लेता है या प्रोटीन में अधिक होता है सल्फर। लेकिन जब फ्रेडरिक मिशर ने अठारह सौ उनहत्तर में श्वेत रक्तकणिका के केंद्रक में का अवलोकन किया तो उनमें उन्हें सल्फर की जगह फास्फोरस की अधिक मात्रा मिली और वह फास्फोरस अम्लीय प्रकृति का था। इस तरह से न्यूक्लिक एसिड का नाम न्यूक्लिक एसिड पड़ा। हालाँकि फ्रेडरिक मिशर ने तब उसे न्यूक्लिन नाम दिया था, लेकिन बाद में रिचर्ड एल्टमान ने कोशिका के केंद्रकीय पदार्थ को निकालकर इनमें से प्रोटीन युक्त प्रोटीन को पृथक किया और शेष फास्फोरस युक्त पदार्थ को उनकी अम्लीय प्रकृति के कारण न्यूक्लिक एसिड नाम दिया।
इतना तो क्लियर हो गया होगा। बढ़ते हैं अगली पॉइंट पे। न्यूक्लिक अम्लों का निर्माण लाखों न्यूक्लियोटाइड से होता है। तो आप लोग जानते होंगे कि ऐसी छोटी छोटी श्रृंखलाएँ जो एक लंबी श्रृंखला का निर्माण करती हैं, वह छोटी सी छोटी श्रृंखलाएँ एकलक या मोनोमर कहलाती हैं। तो न्यूक्लिक एसिड का मोनोमर क्या हुआ? न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइड क्या है? एकलक है, मोनोमर है, और वह न्यूक्लिक अम्लों का निर्माण कर रहा है जो कि पॉलीन्यूक्लियोटाइड की श्रृंखला से बनती है। तो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला को हम क्या कहते हैं? पॉलीमर कहते हैं। एक बायोपॉलीमर है न्यूक्लिक एसिड। ठीक है, इतना तो क्लियर हो गया। अतः न्यूक्लियोटाइड्स न्यूक्लिक अम्लों की संरचनात्मक इकाई होती है। इतना तो क्लियर हुआ हो गया कि न्यूक्लियोटाइड से निर्माण होता है। न्यूक्लियोटाइड क्या है? एकलक है। वह कई श्रृंखलाओं को जोड़कर पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला बनाती हैं, जिससे कि न्यूक्लिक अम्लों का निर्माण होता है। अतः न्यूक्लियोटाइड्स न्यूक्लिक अम्लों की संरचनात्मक इकाई होती हैं। अब देखते हैं अगला कि बाद में कोसेल ने अठारह सौ तिरानवे में न्यूक्लिक अम्लों का विखंडन किया। अठारह सौ तिरानवे में कोसेल ने न्यूक्लिक अम्लों का विखंडन किया और उसमें पता लगाया कि ये नाइट्रोजनी समाक्षार, नाइट्रोजनस बेस, फास्फोरिक एसिड व कार्बोहाइड्रेट के से मिलकर बने होते हैं। इनमें कार्बोहाइड्रेट जो है वह पाँच कार्बन से बना होता है, ये पंच कार्बनीय शर्करा होती है। ठीक है, तो कोसेल ने क्या पता लगाया अठारह सौ तिरानवे में कि न्यूक्लिक अम्ल जो है पहला नाइट्रोजनस बेस, दूसरा फास्फोरिक एसिड व तीसरा कार्बोहाइड्रेट से मिलकर बना होता है। आगे देखते हैं, नाइट्रोजनी समाक्षार दो प्रकार के होते हैं, पहला प्यूरीन, दूसरा पिरिमिडीन। प्यूरीन समाक्षार के अंतर्गत एडेनिन और ग्वानिन आते हैं। ये हमारे नीचे, इसके नीचे जो है संरचना दी गई है, आप लोग यहाँ देखिए कि पिरिमिडीन और प्यूरिन दो प्रकार के नाइट्रोजनस बेस होते हैं। इसका पता भी कोसेल ने लगाया था। इसके लिए इन्हें 1910 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। बहुत महत्वपूर्ण है कि कोसेल ने 1910 में नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया, तो किसके लिए किया था? प्यूरीन और पिरिमिडीन दो प्रकार के नाइट्रोजनिक, नाइट्रोजनी समाक्षार के खोज के लिए इन्हें पुरस्कृत किया गया था। तो प्यूरीन समाक्षार के अंतर्गत ग्वानिन और एडेनिन या एडेनिन और ग्वानिन आते हैं। ये इसकी रासायनिक संरचना हो गई।
जिनमें हम देखते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच कार्बन है। यहाँ पे देखते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पाँच कार्बन है। ठीक है, आगे देखते हैं पिरिमिडीन क्या है। तो पिरिमिडीन, पिरिमिडीन के अंतर्गत थायमीन, साइटोसिन तथा यूरेसिल आते हैं। यूरेसिल सिर्फ rna के केस में आता है, यूरेसिल rna के केस में, और थायमीन और साइटोसिन जो है वह dna के केस में। यदि न्यूक्लिक अम्ल जो है dna होगा तो उसमें थायमीन और साइटोसिन पाया जाएगा, और यदि न्यूक्लिक अम्ल rna होगा तो उनमें जो है, अ, साइटोसिन और यूरेसिल पाया जाएगा थायमीन की जगह। ठीक है, आगे देखते हैं हम फास्फोरिक अम्ल। फास्फोरिक अम्ल क्या है? ये आर्थोफास्फोरिक अम्ल होते हैं। इसका फार्मूला क्या है? H three P O four. यहाँ पे संरचना आप लोगों को प्रदर्शित की गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे चार, चार जो है ऑक्सीजन है, एक केंद्रकीय पदार्थ के रूप में फास्फोरस है और तीन हाइड्रोजन एटम है। तो H three P O four इसकी रासायनिक संरचना है। तो फास्फोरिक अम्ल, ये आर्थोफास्फोरिक अम्ल होते हैं। न्यूक्लिक अम्लों की प्रकृति इसी के कारण अम्लीय होती है। तो न्यूक्लिक अम्लों की प्रकृति जो है, इसका नेचर न्यूक्लिक अम्ल का एसिडिक क्यों होता है? तो फास्फोरिक अम्ल के कारण ये न्यूक्लिक अम्ल की प्रकृति को अम्लीय बनाते हैं। ये पंचकार्बनी शर्करा के साथ फास्फोडाइएस्टर बंध द्वारा जुड़े हुए होते हैं। ये यहाँ से का, फास्फोडाइएस्टर बंध के साथ यहाँ से कार्बन से पंचकार्बनी शर्करा से ये जुड़े होते हैं। पंचकार्बनी शर्करा जिसे हम कार्बोहाइड्रेट कह रहे हैं। पंचकार्बनी शर्करा dna व rna में लगभग लगभग समान होती हैं। सिर्फ dna में एक ऑक्सीजन अणु की कमी होती है, इस वजह से हम उसे डीऑक्सी राइबोज न्यूक्लिक एसिड कहते हैं और rna को राइबोज न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। सिर्फ एक ऑक्सीजन की कमी के कारण dna को डीऑक्सी, आप लोग नाम से ही समझ रहे हैं, डीऑक्सी मतलब एक हाइड्रोजन एटम की कमी होती है। ठीक है, देखते हैं यहाँ पे हमारे सामने कि तीसरा हमारा भाग है न्यूक्लियोटाइड का कार्बोहाइड्रेट। तो ये पाँच कार्बन से बनी शर्करा होती है। यहाँ पे हम देखते हैं कार्बन नंबर एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ठीक है, तो ये पाँच कार्बन से बनी शर्करा होती है, जिन्हें पंचकार्बनी शर्करा या पेंटोज शुगर कहते हैं। पेंटोज शुगर आप लोग नाम सुने होंगे, तो इसे पंचकार्बनी शर्करा या पेंटोज शुगर कहते हैं। यहाँ पे देखिए डीऑक्सीराइबोज के केस में एक ऑक्सीजन की कमी है। यहाँ पे देखिए एक ऑक्सीजन की कमी है। यहाँ पे राइबोज में एक ऑक्सीजन उपस्थित है, जबकि dna के केस में यहाँ पे एक ऑक्सीजन की कमी है। ठीक है, तो ये ये शर्करा जो है ये dna की शर्करा है और ये शर्करा rna की शर्करा है। इतनी बात क्लियर हुई होगी, आशा करता हूं कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। उसके बाद अगला देखते हैं हम, rna में उपस्थित इस शर्करा को राइबोज तथा dna में इस शर्करा में ऑक्सीजन अणु की कमी के कारण डीऑक्सीराइबोज कहते हैं। एक ऑक्सीजन की कमी होती है, एक ऑक्सीजन अणु की dna में कमी होती है। फिर हम देखते हैं पंचकार्बनीय शर्करा को लेविन ने क्रमशः राइबोसोम व डीऑक्सीराइबोसोम नाम 1909 में व उन्नीस सौ उनतीस में, पहले जब इन्होंने 1909 में यीस्ट का यीस्ट में जो अध्ययन किया तो उनमें उन्हें जो शर्करा दिखी वो राइबोस प्रकार की थी, क्योंकि यीस्ट जो है एक प्रकार का जीवाणु है, तो उनमें जो शर्करा उपस्थित थी वो राइबोज प्रकार की थी। उन्होंने उसमें देखा तो उनमें उसके केंद्र के पदार्थ में तो राइबोज प्रकार की थी, क्योंकि वो rna था, इस प्रकार इसलिए उसमें पंचकार्बनी जो शर्करा थी वो राइबोज थी, उनमें ऑक्सीजन अणु की उपस्थिति थी। जबकि उन्नीस सौ उनतीस में जब उन्होंने केंद्रक में अध्ययन किया तो देखा कि dna में जो पंचकार्बनी शर्करा है उनमें एक ऑक्सीजन की कमी है। इस वजह से उस पंचकार्बनी शर्करा को डीऑक्सीराइबोज व यीस्ट में उपस्थित पंचकार्बनी शर्करा को राइबोज नाम दिया और ये नाम क्रमशः 1909 में दिया और उन्नीस सौ उनतीस में। राइबोज नाम 1909 में और डीऑक्सीराइबोज नाम उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लेविन ने दिया। ठीक है, हम यहाँ पे देख लेते हैं, संरचना देख लेते हैं न्यूक्लियो, न्यूक्लियोटाइड की। हमारा यहाँ पे फास्फोरिक एसिड है और ये हाइड्रोजन से पांचवें पोजीशन पे, आर्थो पोजीशन पे ऑक्सीजन, माफ करिएगा, कार्बन से जुड़ा हुआ है। ये हमारी पंचकार्बनी शर्करा है, ये हमारी पंचकार्बनी शर्करा है, पेंटोज शुगर है और ये हमारा फास्फोरिक अम्ल है।
ठीक है, और ये आगे देखिए यहाँ पे ये हमारा नाइट्रोजनी बेस है। तो पहला हो गया नाइट्रोजनी बेस और दूसरा हो गया पेंटोज शुगर और तीसरा हो गया फास्फोरिक एसिड। एक बात यहाँ पे आप लोग ध्यान रखिएगा कि जब हम नाइट्रोजनी बेस और पेंटोज शुगर को साथ में लेंगे तो हम इसे क्या कहेंगे, तो इसे हम न्यूक्लियोसाइड कहेंगे। और जब इसके साथ फास्फोरिक एसिड भी जुड़ जाएगा तब हम इसे न्यूक्लियोटाइड कहेंगे। तो न्यूक्लियोटाइड का निर्माण न्यूक्लियोसाइड व फास्फोरिक अम्ल से होता है। तो न्यूक्लियोसाइड क्या है? नाइट्रोजनी बेस और पेंटोज शुगर जब आपस में मिलते हैं, मिलकर न्यूक्लियोसाइड का निर्माण करते हैं और उसके बाद उनमें फास्फोरिक अम्ल जुड़कर न्यूक्लियोटाइड बनाता है। न्यूक्लियोटाइड क्या है? एक प्रकार का मोनोमर है जो जिसकी क्रमशः श्रृंखला जुड़ करके पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला बनाती है, जो कि एक जैव बहुलक होता है या बायोपॉलीमर होता है, जो कि न्यूक्लिक एसिड का निर्माण करता है। ये न्यूक्लिक एसिड rna भी हो सकता है और dna भी हो सकता है। ठीक है, एक आउटलाइन हम ड्रा कर लें तो कुछ इस तरह से हमारी आउटलाइन होगी। पहले हो गया हमारा न्यूक्लियोटाइड, ठीक है, न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइड किससे बनता है? तो न्यूक्लियोसाइड से बनता है। किससे बनता है? न्यूक्लियोसाइड और फास्फोरिक अम्ल, फास्फोरिक अम्ल। ठीक है, अब न्यूक्लियोसाइड किससे किस न्यूक्लियोसाइड किसका निर्माण करती है? नाइट्रोजनी बेस, नाइट्रोजनी बेस और पेंटोज शुगर, जो कि एक कार्बोहाइड्रेट है, पंच कार्बनी शर्करा। इसमें एडजस्ट नहीं हो रहा है, पंच कार्बनी शर्करा। और नाइट्रोजनी बेस कितने प्रकार का होता है? तो दो प्रकार का होता है, प्यूरीन और पिरिमिडीन। प्यूरीन के अंदर एडेनिन, ग्वानिन आते हैं, जबकि पिरिमिडीन के अंतर्गत थायमीन, साइटोसिन और यूरेसिल आते हैं। dna में एडेनिन, ग्वानिन, थायमीन, साइटोसिन, जबकि rna में साइटोसिन की जगह यूरेसिल उपस्थित होता है। एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन यूरेसिल, माफ करिएगा, थाइमिन की जगह यूरेसिल उपस्थित होता है rna के केस में। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। आगे हम बात करेंगे कि न्यूक्लिक अम्ल कितने प्रकार का होता है। आप लोग तो जान ही गए होंगे कि न्यूक्लिक अम्ल दो प्रकार का होता है, dna व rna. तो हम आगे राइबोन्यूक्लिक एसिड या डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड के बारे में अगले वीडियो में अध्ययन करेंगे। वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट के माध्यम से बताइए और वीडियो को पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।